वेल्कम बेक टो मैं चैनल आप सभी कैसे हैं आसा करते हैं कि आप सभी अच्छे ही होंगे मैं यहां अच्छी हूँ आज मैं आपके सामने नई रिसिपी लेके आई हूँ वो है मूँडाल का चिल्ला तो देखिए मूँडाल की चिल्लावनाने के लिए मैं यहां क्या-क्या लीए हूँ देखिए मिजर्मन कव कव से मैं यहां एक कव मूँडाल बिंगा के रखा हैं और इस चम्मच से दो चम्मच कच्छा चावन लिये हैं और कुछ अध्रक का टुकड़ा और हरी मेच यह सब मैं अच्छी तरह दो के ग्राइंड कर लोंगी तो क्रेंस मैंने यहां पर मूंडल पूरा फाइन पीज लिया है इसको बेटर देखिए थोड़ा इसमें पानी मिला लेते हैं थोड़ा पानी मिला लेते हैं स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देते हैं यहां पर नमक डाल दिया मैंने देखिए इतना पतला होगा यहां पर मैंने याज में तावा चड़ा दिया है तावा मैंने चड़ा लिया है यहां पर मैं तोड़ा सते जाल दोंगे यह चिल्ला आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं यह सॉस के साथ भी खा सकते हैं बहुत अच्छा रेसिपी है यह आप भी बनाएं आप भी ट्राइ कीजिए बच्चों को भी दीजिए देखिए यह चिल्ला तलका साइस में तेल डाल देंगे यह मैंने पिला आला मूम डाल से किया है और आप लोग अगर छिल्का वाला डाल मिले तो उसमें बहुत बढ़ी आऊगा थोड़ा कलर ग्रीन आएगा लेकिन उसमें ज्यादा टेस्ट लगता है इससे भी ज्यादा उसमें ज्यादा टेस्ट लगता है आप लोग भी ट्राइ कीजिए फटा फट बना सकते हैं बस दो घंटा लगेगा दो घंटा भी नहीं उससे भी कम लगेगा भींगने में डाल यह फटा फट भींग भी जाता है मूंडर बहुत बढ़िया रेसिपी है आप ब्रेकफंस के खासकते हैं सामको टाइम में खासकते हैं बूर टेष्टी है खाने में आपी बनाईये बच्चो भी बहुत पसंद करते हैं इसको चक्ने के साथ भी आफ सखा सकते हैं इसको, टमाटर चटनी, चना डाल का चटनी, नारियल चटनी, कुछ भी चटनी के साथ, यह बढ़िया लगता है, सॉस के साथ भी खा सकते हैं, को बढ़िया टृतओ, बढ़िया लगता है, सूस कि अजर प्राप बढ़िया, लगता है, सॉस का बढ़िया लगता है, साथ भाप पतला पतला बन के त्यार हो चुका हैं कि यॉवटा डाल देंगे अब और टेस्ट बढ़ जाएगा थोड़ा कुर्कुरा भी बन जाएगा इसमें फटा फट बन गया फ्रेंस आपी बनाईए आपी ट्राइ कीजिये और कैसा लगा आप खाके बताईए कॉमेंट में अगर मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे तो आप लाइक, सेर, सब्सक्राइब करना मग भूलिएगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा कि ऐसा लगा दिखिए फ्रेंस ये बनकर फटा फट त्यार हो गया है गर्मादरम मुंग डाल का चिल्ला, तो आज की ब्लॉक मैं यहीं खतम करती हूँ, फीर मिलती हूँ, आप लोग से नई ब्लॉक के साथ, तक तक के लिए, बाई, टेक क्यार